नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code B P S C double one zero के चैप्टर नंबर नाइन की चर्चा करेंगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम होगा सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे। तो यदि आपने पिछले चैप्टर की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उन वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ना ना भूलें। इसके साथ साथ आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपको आने वाली वीडियो के बारे में पहले से ही जानकारी रहे। तो हर चैप्टर की तरह इस चैप्टर की भी एक प्रस्तावना दी गई है और आगे चैप्टर की शुरुआत यहाँ से होती है कि गैर पारंपरिक सुरक्षा क्या है। तो देखिए, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सरल भाषा में एक छोटी सी समरी देता हूँ। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सुरक्षा से हम क्या समझते हैं। तो देखिए, सुरक्षा का मतलब है भय से मुक्ति, यानी कि हमें किसी प्रकार का डर ना हो तो ही हम क्या हैं, सुरक्षित। अब ऐसे में सुरक्षा के दो प्रकार होते हैं, एक सुरक्षा होती है परंपरागत और दूसरी सुरक्षा होती है गैर परंपरागत, जहां हमारी किताब में गैर परंपरागत सुरक्षा की बात की जाएगी। अब देखिए, परंपरागत सुरक्षा क्या होती है, तो प्राचीन काल से ही हर एक देश, हर एक राज्य और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में पारंपरिक सुरक्षा की ही बात की जाती थी, जहां पारंपरिक सुरक्षा में एक देश की सेना को दूसरे देश की सेना से खतरा होगा, यानी कि हम सीमाओं की सिक्योरिटी की बात करेंगे, हम अपने देश की सीमाओं की सिक्योरिटी की बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ, जिसके लिए हम अपनी सेनाओं का निर्माण करेंगे, सैन्य क्षमता का विकास करेंगे, लगातार सेना को आधुनिक तकनीक से सुसज्जित करेंगे। इसके साथ ही साथ अगर हम इतने विकसित नहीं हैं कि हथियारों का निर्माण कर सकें या हथियारों खरीद सकें, तो किसी बड़े देश के साथ हम गठबंधन कर लेंगे ताकि हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित रहें। ये सुरक्षा का परंपरागत खतरा है। लेकिन सुरक्षा का गैर परंपरागत खतरा क्या है? तो सुरक्षा का जो गैर परंपरागत खतरा है ना, इसे कभी खतरा माना ही नहीं गया था, लेकिन वर्तमान में यही सबसे बड़ा खतरा है। जितने लोग पिछले पचास सालों में युद्ध से नहीं मरे, उससे भी कई गुना ज़्यादा लोग सुरक्षा के इस खतरे से मरे हैं। फिर बात यही उठती है कि सुरक्षा का गैर परंपरागत खतरा क्या है। तो आज विश्व में जो समस्या है वो आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन, गृह युद्ध, हिंसा, जो ये सांप्रदायिक हिंसा, जो इस प्रकार के जो खतरे हैं ना, ये सुरक्षा के गैर परंपरागत खतरे हैं। तो I hope so अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि सुरक्षा क्या है और सुरक्षा के कितने खतरे हैं। दो खतरे हैं, एक परंपरागत खतरा और एक गैर परंपरागत खतरा। अब देखते हैं आपकी किताब क्या कहती है। तो सबसे पहले आपकी किताब यही कहती है कि परंपरागत सुरक्षा जो थी वो भू राजनीतिक थी, यानी कि राजनीति में सीमाओं से जुड़ी हुई थी। ये देश की संप्रभुता की बात करती थी, यानी कि किसी भी कीमत पर देश की संप्रभुता बनी रहनी चाहिए। और संप्रभुता का मतलब क्या होता है कि हर एक देश अपने निर्णय स्वयं ले सके।
लेकिन शीत युद्ध के बाद, यानी कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब शीत युद्ध शुरू होता है 1945 से लेकर 1991 तक, शीत युद्ध का मतलब है ऐसा युद्ध जो हथियारों से न लड़ा जाए, एक ऐसा युद्ध जो विचारधाराओं से लड़ा जाए। तो शीत युद्ध की समाप्ति के बाद विश्व में नए नए खतरे आए, और वो नए खतरे कौन से थे? या फिर मैं ये कहूँ ये खतरे पहले से ही मौजूद थे और शीत युद्ध के बाद इन खतरों पर राजनीति शुरू हुई। शीत युद्ध के बाद इन खतरों पर पूरे विश्व की राजनीति का ध्यान गया, क्योंकि 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध चला और 1939 टू 1945 सेकंड वर्ल्ड वॉर चला। तो इस दौरान पूरी दुनिया इन्हीं दोनों युद्धों के आसपास घूमती रही और उसके बाद अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में तनातनी का दौर चला, तो पूरी दुनिया इसी चीज़ में चलती रही, कहीं तीसरा विश्व युद्ध ना हो जाए। तो ऐसे में कभी ना अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी का ध्यान इस ओर नहीं गया कि विश्व में और भी खतरे हैं जो मानवता के लिए खूंखार हैं, जो मानवता और संघर्ष के लिए दोनों के लिए क्या हैं, समस्याओं से भरे हुए हैं। ऐसे में जब शीत युद्ध खत्म होता है तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का ध्यान इस ओर जाता है और उसमें सबसे बड़ी समस्या आती है आतंकवाद की, यानी कि सबसे बड़ा जो खतरा आता है वो आतंकवाद का। तो आपकी किताब में गैर परंपरागत सुरक्षा के लिए शॉर्ट फॉर्म दी गई है एनटीएस। तो जब जब हम एनटीएस बोलेंगे तो आप समझ जाना सुरक्षा के गैर परंपरागत खतरे। तो सुरक्षा के गैर परंपरागत खतरों की दो अवधारणाएं हैं, एक आतंकवाद जिसके अंतर्गत हथियारों की तस्करी की जाती है, नशीले पदार्थों का बड़े पैमाने पर एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र पर तस्करी की जाती है, मानव तस्करी की जाती है, अवैध रूप से माइग्रेशन होता है, यानी कि किसी देश की सीमा में चोरी छुपे घुसना, पर्यावरण का विनाश, ये सारी जो चुनौतियां हैं ये सब गैर परंपरागत सुरक्षा की श्रेणी में आती हैं। पहले इन्हें सुरक्षा के खतरे के रूप में नहीं देखा जाता था और सुरक्षा पर इनका प्रभाव जो होता था वो अप्रत्यक्ष रूप से होता था, इसलिए इन पर कभी महत्व नहीं दिया गया। लेकिन शीत युद्ध के बाद ये देखा गया कि इस प्रकार के खतरे देश के नागरिकों के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हैं और ऐसे में समय रहते इनसे पार पाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो शीत युद्ध के बाद सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरों पर राजनीति शुरू हुई। तो इससे पता चलता है कि सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे नए नहीं हैं। जातीय संघर्ष, माइग्रेशन, शरणार्थी, गरीबी, महामारी जो समस्याएं हैं वो पहले से ही थी हर देश में, लेकिन उस समय इन खतरों पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता था। तो घटना तो ये पुरानी है लेकिन चेहरा इसका नया है। वास्तव में कई बार जो ये खतरे हैं, ये खतरे ठीक से परिभाषित करने में सक्षम नहीं है। कुछ देश, कुछ लोगों का ये कहना है कि अगर किसी देश में मंदी आ रही है, किसी देश में गरीबी फैल रही है, तो ये भी सुरक्षा का गैर पारंपरिक खतरा है। आज जो इंटरनेट हैकिंग हो रही है, साइबर क्राइम हो रहा है, ये भी सुरक्षा का गैर पारंपरिक खतरा है। पर्यावरणीय आपदाएं आ रही हैं, महामारियाँ फैल रही हैं, ये भी सुरक्षा का गैर पारंपरिक खतरा है। जातीय संघर्ष हो रहे हैं, धार्मिक संघर्ष हो रहे हैं, ये सब सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे हैं। तो ऐसे में अलग अलग विचारकों की अलग अलग राय है, जैसे कि यहाँ पर एक नाम दिया गया बैरी बुजान का। बैरी बुजान ने यह कहा है कि सुरक्षा को पाँच तरीके से बांटा जा सकता है, राजनीतिक सुरक्षा, सैन्य सुरक्षा, आर्थिक सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा और पर्यावरणीय सुरक्षा। इसके साथ साथ बैरी बुजान ने यह भी कहा है, विश्व के विकसित देशों में खतरे अलग हैं और अल्पविकसित देशों में खतरे अलग हैं। जैसे गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, जातीय संघर्ष, धार्मिक संघर्ष, ये सब गरीब देशों में हैं। हैं तो अमीर देशों में भी, लेकिन गरीब देशों में चीज़ें ज़्यादा हैं। तो ऐसे में इन्होंने ये बताया आगे चलकर, तो पहली बात तो ये हो गई कि सुरक्षा का परंपरा, गैर पारंपरिक खतरे कोई नए नहीं है, इनका इतिहास सदियों पुराना है, लेकिन आज इन पर ध्यान दिया जा रहा है। आगे बताया गया है कि सुरक्षा के जो गैर पारंपरिक खतरे हैं, इनका सामना कोई देश अकेले नहीं कर सकता, क्योंकि ये किसी एक देश की सीमा के लिए नहीं है। आतंकवाद जैसी जो समस्या है कोई एक देश मिलकर नहीं खत्म कर सकता, पर्यावरणीय समस्या कोई एक देश मिलकर नहीं खत्म कर सकता, गरीबी कोई एक देश मिलकर खत्म नहीं कर सकता, जलवायु परिवर्तन कोई एक देश मिलकर खत्म नहीं कर सकता। ऐसे विश्व के बहुपक्षीय सहयोग की जरूरत है, यानी कि पूरे विश्व की जरूरत है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की जरूरत है, एक ऐसी कार्रवाई की जरूरत है जिसमें सभी देश मिलकर काम करें। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा महत्व दो बातों का, पहला कि जो एनटीएस है यानी कि सुरक्षा का गैर पारंपरिक खतरा है, ये किसी क्षेत्रीय शासन के बीच की कड़ी नहीं है, बल्कि ये बड़े स्तर पर है और ऐसे में पूरे विश्व की ज़रूरत इसके लिए है। महामारी और प्रदूषण जैसी जो चुनौतियां हैं, इनसे निपटने के लिए हमें पूरे विश्व के सहयोग की आवश्यकता है। अगले पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि एनटीएस पांच अवधारणाओं पर है, पांच मान्यताओं पर आधारित है। पहला कि गैर पारंपरिक खतरे या फिर गैर पारंपरिक चुनौतियां संघर्ष या युद्ध का कारण बन सकते हैं। दूसरा, एक अकेला देश पूरी तरीके से इनसे नहीं निपट सकता। तीसरा, जो ये सुरक्षा है ये राज्य, समुदाय और नागरिकों की जिम्मेदारी है कि सभी लोग मिलकर इसको लिए सहयोग करें। चौथा, जलवायु परिवर्तन या महामारी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होती है, इसके लिए कोई एक देश अकेले जिम्मेदार नहीं हो सकता और इसके साथ साथ इनके समाधान के लिए सेना नहीं बल्कि साधारण जनता की ज़रूरत होती है। इन चुनौतियों के अंतर्राष्ट्रीय चरित्र की वजह से अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की आवश्यकता है, क्योंकि कोई एक देश, कोई एक व्यक्ति मिलकर इन समस्याओं को दूर नहीं कर सकता। तो इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि सुरक्षा का जो गैर पारंपरिक खतरा है ये एक ऐसा खतरा है जो कि पूरे विश्व के सहयोग की डिमांड करता है। आलोचक इसकी कुछ कमजोरियों के बारे में बताते हैं कि किसी भी चीज़ को सुरक्षा के लिए खतरा मान देते हैं हम, जैसे कि भूख, गरीबी, बीमारी, महामारी, मानवाधिकारों का उल्लंघन, प्राकृतिक आपदाएं, ये सब खतरे हैं, लेकिन इन खतरों से निपटा कैसे जाए। तो यहाँ से यहाँ तक हमें सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे की परिभाषा दी है। I hope so अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे क्या हैं, बताइए किस प्रकार से महामारियाँ, माइग्रेशन, मादक पदार्थों की तस्करी जैसे जो मुद्दे हैं, ये सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे क्यों बन जाते हैं, किस प्रकार से ये जनता को प्रभावित करते हैं। आगे चैप्टर में बात की गई है कि शीत युद्ध के बाद सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे कैसे आगे बढ़े हैं।
तो देखिए, शीत युद्ध विचारधाराओं का युद्ध था, 1945 से 1991 तक चला था और ये दो बड़ी महाशक्तियों के बीच में चला था, अमेरिका और सोवियत संघ। अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा का नेतृत्व कर रहा था, जबकि सोवियत संघ समाजवादी विचारधारा का नेतृत्व कर रहा था। ऐसे में सभी देशों के पास दो विकल्प थे, या तो पूंजीवाद के साथ मिले या समाजवाद के साथ मिले। कुछ देश पूंजीवाद के साथ भी मिले, कुछ देश समाजवाद के साथ भी मिले, लेकिन कुछ देशों ने, भारत जैसे देशों ने गुटनिरपेक्षता को अपनाया, यानी कि वो किसी भी गुट में शामिल नहीं हुए। ऐसे में जो 40-45 साल अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के थे, उसमें खतरा सिर्फ ये था कि किस महाशक्ति के साथ आप मिल लो और कभी भी दोनों महाशक्तियों के बीच में युद्ध हो सकता है। लेकिन जैसे शीत युद्ध समाप्त हुआ 1991 में, जब सोवियत संघ का पतन हो गया, तो ये माना गया कि अब पूरे विश्व में ना शांति स्थापित होगी, क्योंकि first world war, second world war, फिर कोल्ड वॉर मनुष्य संघर्षों में ही चला जा रहा है। अब कोल्ड वॉर खत्म हुआ तो अब पक्का पक्का ऐसा लग रहा था कि इंटरनेशनल लेवल पर अब क्या होगी, एक पीसफुल वर्ल्ड का निर्माण होगा, एक शांतिपूर्ण राजनीति की शुरुआत होगी। लेकिन जैसे ही शीत युद्ध खत्म हुआ 1991 के बाद हमने ये देखा कि विश्व के बहुत सारे देशों में जातीय संघर्ष, जनजातीय संघर्ष, पर्यावरणीय संघर्ष, लोकतांत्रिक संघर्ष, समाजवादी संघर्ष ने लाखों लोगों की जान ली। एक के बाद एक ये जो संघर्ष रहे ये क्रूर हो गए। इन्होंने बड़े पैमाने पर बहुत बड़ी संख्या में इंसानों का कत्ल किया। और ये संघर्ष ऐसे थे जहाँ ये माना गया कि शीत युद्ध के बाद जितने लोग युद्ध में नहीं मरे, उससे ज़्यादा लोग इन जातीय और धार्मिक संघर्षों में मरे हैं। यहाँ कुछ आंकड़े दिए गए हैं कि 1997 में 86 सशस्त्र संघर्ष दर्ज किए गए थे, जिनमें से चौरासी जो थे वो अंतर्राज्यीय थे, यानी कि एक देश के अंदर थे। 1990 में अफ्रीका के देश रवांडा में जो संघर्ष हुआ वो तो सबसे खतरनाक संघर्षों में से एक था। 100 दिनों तक लगभग ये संघर्ष चला जिसमें 10 लाख लोग मारे गए। बल्कि ऑफिशियल आंकड़े आप देखोगे ना तो 18 से 20 लाख के आसपास जाएँगे। तो 10 से 20 लाख लोग, ऐसे लिख देती किताबें, 10 से 20 लाख लोग रवांडा में मारे गए, जो कि एक जनजातीय संघर्ष था। 90% निहत्थे निर्दोष नागरिक मारे गए, जिसमें महिलाएँ और बच्चे शामिल थे। ये कोई सैनिक वर्दी में लड़ा गया युद्ध नहीं था, बल्कि तो आम जनता का संघर्ष था। हथियारबंद लोगों ने ऐसे निहत्थे लोगों को मारा जिनका कोई दोष नहीं था। ये सब सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे हैं। घरेलू अंतर्राष्ट्रीय संपर्क के परिणामस्वरूप आज प्रवास एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन चुका है। प्रवास मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर बसना। 1990 के बाद तो ये महत्वपूर्ण चीज हो गई है। आज बहुत सारे देशों में जब अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राज्यीय यानी कि देश के अंदर की राजनीति जब डामाडोल रहती है, देश के अंदर की राजनीति हिंसक में रहती है, तो लोग अपना क्षेत्र छोड़कर दूसरे क्षेत्र में चले जाते हैं।
तो आज बड़े पैमाने पर फंडिंग, हथियारों की आपूर्ति, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रचार, वकालत और लॉबी समूह के सब लोग स्रोत बन चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था नई चुनौतियों से घिर चुकी है। संप्रभु राज्य सैद्धांतिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली के विषय बन चुके हैं। ऐसे में नए नए समझौते और नए नए संबंधों का निर्माण हो रहा है। हर एक देश चाहता है कि वो अपने नागरिकों को सुरक्षा दे, लेकिन फिर भी वो देश अपने नागरिकों को सुरक्षा नहीं दे पाता। शीत युद्ध के बाद कुछ देशों को तो कुछ नए नाम दिए गए, जैसे कुछ देश दुष्ट हैं, विफल हैं, असफल देश हैं। यहाँ पर ना तो उदारवाद है ना समाजवाद है, यहाँ पर तो क्रॉस सत्ता चलती है, अंध राष्ट्रभक्ति चलती है, यहाँ पर तो तानाशाही चलती है। यहाँ पे ऐसे वर्गों का शासन है जिन्हें जनता का समर्थन तो प्राप्त है, लेकिन वो तानाशाह हैं जो जनता को सुरक्षा नहीं, जनता को हिंसा देते हैं। और ऐसे में शरणार्थियों की समस्या पूरे विश्व में आज एक नई समस्या बन चुकी है। भारत जैसे देशों में आप देख लीजिए, बांग्लादेशी, रोहिंग्या किस प्रकार से समस्या का एक बहुत बड़ा कारण बन चुके हैं। कुछ खतरे वैश्वीकरण की वजह से भी उभरे हैं। आर्थिक वैश्वीकरण एक समान नहीं रहा, इससे अमीर देश अमीर हुए, गरीब देश गरीब हुए, छोटे-छोटे देशों के संसाधनों का शोषण हुआ, पर्यावरणीय दुष्परिणाम हुए, पर्यावरणीय दुष्प्रचार हुआ बड़े पैमाने पर। ग्लोबल वार्मिंग आज आप देख रहे हो, छोटे-छोटे देशों में आज अपशिष्ट निपटान एक बड़ी समस्या बन चुका है। तो विकसित देशों के पास तो अच्छी प्रणाली है, अच्छी टेक्नोलॉजी है, अच्छी चिकित्सा प्रणाली है, वो तो बच जाते हैं इससे। लेकिन गरीब देशों पर वैश्वीकरण का क्या इफेक्ट पड़ा है, ये बात हम पहले दूसरे चैप्टर में पढ़ चुके हैं। इसके अलावा कुछ नए नए खतरे भी सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरों में जुड़े हैं, जैसे नशीली पदार्थों का सेवन, मानव हथियारों की तस्करी, अवैध धन को वैध बनाना यानी कि ब्लैक मनी को व्हाइट बनाना, पर्यावरणीय नुकसान, ये सब खतरे। और इस बात से इनकार नहीं किया सकता कि ये वैश्विक राजनीति के जो खतरे हैं इसमें कोई एक देश नहीं बल्कि पूरे विश्व की भागीदारी है, और पूरा, बिना पूरे विश्व की निर्भरता के इन खतरों से पार नहीं पाया जा सकता। तो कुल मिलाकर हमें यहाँ से यहाँ तक सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरों के बारे में बात की गई है जो कि शीत युद्ध के बाद हैं। तो यहाँ से अगर कोई भी क्वेश्चन बनता है तो I hope से इस क्वेश्चन का आंसर देने में आप सक्षम हैं। चैप्टर में आगे बात की गई है कि सुरक्षा के गैर पारंपरिक खतरे के रूप में आज आतंकवाद कैसे एक बड़ी समस्या बन चुका है। तो देखिए, आतंकवाद की कोई परिभाषा सटीक परिभाषा नहीं है। आतंक का मतलब होता है भय का माहौल पैदा करना, और हर देश में आतंक के अलग-अलग कारण हो सकते हैं, लेकिन आतंकवाद किसी एक देश की सीमा में नहीं है, बल्कि आतंकवाद ने आज पूरे विश्व में अपनी जड़ें जमा ली हैं और पूरे विश्व को ये प्रभावित कर रहा है। यहाँ पर एक लाइन कही जाती है कि एक आतंकवादी किसी देश के लिए आतंकवादी हो सकता है तो लेकिन दूसरे देश के लिए वो स्वतंत्रता सेनानी हो सकता है, और आतंकवाद के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो जब हम बीसवीं सदी की बात करते हैं तो बीसवीं सदी में आतंकवाद शब्द का प्रयोग बहुत ज़्यादा केंद्रित तरीके से किया जाता है। इसका उपयोग अक्सर नीतियों को प्रभावित करने के लिए और सरकार को उखाड़ फेंकने की दृष्टि से किया जाता है, क्योंकि आतंकवादी समूहों का ये मानना होता है कि जो उनकी नीतियां हैं वो प्रभावी नहीं हो रही हैं, ऐसे में अगर उन्हें नीतियां लागू करनी है तो उन्हें हिंसा का सहारा लेना पड़ेगा। आतंकवाद का मूल तत्व आम जनता के मन में दहशत पैदा करना है।
ये केवल प्रत्यक्ष रूप से पीड़ितों में नहीं बल्कि आम लोगों में दहशत पैदा करने का प्रयास करता है। आतंकवाद एक पारस्परिक युद्ध है जो केवल और केवल दहशत पैदा करने की हद पर निर्भर रहता है। कई बार गुरिल्ला युद्ध होते हैं, छिपकर युद्ध होते हैं, क्योंकि कई बार कुछ लोगों की डिमांड ये होती है कि सरकार हमारे लिए काम नहीं करेगी, अगर सरकार से हमें पार पाना है। जैसे भारत में जितने भी आतंकी ग्रुप हैं, चैप्टर में आगे बात भी की गई है कि भारत के नॉर्थ ईस्ट में जब आप असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा की बात करते हो, नागालैंड की बात करते हो, तो यहाँ पर जो उग्रवादी समूह हैं, यहाँ पर जो आतंकवादी गुट बने हुए हैं, ये सरकार के खिलाफ हैं, ये वहाँ की व्यवस्था के खिलाफ हैं, ये हिंसा के माध्यम से सत्ता को उखाड़ फेंकने के लिए करते हैं ऐसे युद्ध। तो आतंकवाद एक तरीके से ना मनोवैज्ञानिक युद्ध है। इसमें गुरिल्ला ताकतें बहुत प्रकार के प्रचारों का उपयोग करती हैं और अपने विरोधी पर सैन्य जीत का लक्ष्य रखती हैं। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि गुरिल्ला युद्ध समाज के कमजोर लोगों का हथियार है और आतंकवाद उससे भी कमजोर लोगों का क्या है हथियार। क्योंकि हम सोचते हैं ना आतंकवादी बहुत वीर हैं, वीर नहीं है, कायर हैं, क्योंकि छुप कर वार करते हैं। वीर तो सैनिक होता है जो सामने से लड़ता है। तो कमजोरों का हथियार पता है क्या है? आतंकवाद है। छुप छुप कर बम फोड़ दो, छुप छुप के उन लोगों को मारो जिनका कोई दोष नहीं है। अरे उन्हें मारो जिनका दोष है, सामने से लड़ो। आतंकवाद का यानी कुल मिलाकर दूसरा जो तत्व है यहाँ पर मैंने हाईलाइट किया है, आप पढ़ लीजिएगा। आतंकवादी चौतरफा भय पैदा करने के लिए आमतौर पर नाटकीय रूप से काम करते हैं, हाई प्रोफाइल हमले करते हैं। आप आतंकवादी कृत्यों में अपहरण करना, बंधक बनाना, उच्च प्रोफाइल इमारतों को टारगेट करना, व्यक्तियों पर बमबारी करना, आत्मघाती बमबारी करना, ये सब लक्ष्य हैं। ये ऐसे लोगों को, ऐसी जगह को चुनते हैं जो भीड़ भाड़ वाले इलाके होते हैं, बड़े बड़े बाजार होते हैं, या फिर जो बहुत ही फेमस जगह होती हैं। यहाँ पर वो बमबारी करके पूरे विश्व की मीडिया का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करवाते हैं और पूरे विश्व में दहशत का माहौल पैदा करते हैं। चौथी बात यह है कि आतंकवादी हिंसा के शिकार आमतौर पर निर्दोष नागरिक होते हैं। अमेरिका की सरकार भी इस बात से सहमत है कि आतंकवाद पहले से ही प्री प्लान्ड होते हैं। इसमें गैर लड़ाकू लक्ष्यों के खिलाफ ही राजनीतिक रूप से प्रेरित होते हैं, यानी कि उन लोगों के खिलाफ होते हैं जो राजनीतिक रूप से नहीं जुड़े होते, जो लड़ाकू नहीं होते, जो आम जनता होती है, उनके खिलाफ ये लोग गुरिल्ला युद्ध करते हैं। उनके खिलाफ सशस्त्र बल के माध्यम से उनको डराने का, धमकाने का प्रयास करते हैं। और कुल मिलाकर इनका उद्देश्य यही होता है कि विश्व के मीडिया का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करवा के अपनी डिमांड रख सकें। तो भले ही आतंकवाद का उद्देश्य कितना ही सही क्यों ना हो, लेकिन फिर भी वो हमेशा गलत ही होता है। क्यों? क्योंकि वो उन लोगों की हत्या करता है जिनका कोई भी दोष नहीं है। ये तो बात रही आतंकवाद की परिभाषा की। आगे चैप्टर में अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की बात की गई है, जहां पर विश्व में कुछ ऐसे समूहों की चर्चा की गई है जो आतंकवाद को सक्रिय रूप से बढ़ा रहे हैं, जैसे कि अल्जीरिया में औपनिवेशिक फ्रांसीसी शासन और अल्जीरियाई मुक्ति आंदोलन के लिए फिलिस्तीनी और इसराइलों के बीच में जो संघर्ष चल रहे हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं। आयरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच में जो संघर्ष चल रहा है, यानी कि अल्जीरिया में फ्रांसीसी और अल्जीरियाओं के लिए जो लड़ाई चल रही है, इसी प्रकार से इसराइल और फिलिस्तीनियों के बीच में जो लड़ाई चल रही है, इसी प्रकार से आयरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच में जो लड़ाई चल रही है, ये सब आतंकी संघर्ष हैं, भले ही आतंकी संघर्ष क्यों ना हो।
आज बड़े पैमाने पर टेक्नोलॉजी हाईफाई हो गई है। स्वचालित हथियार, रिमोट नियंत्रित विस्फोटक उपकरण, हवाई यात्रा, सूचना टेक्नोलॉजी ने आतंकवादियों को अपने लक्ष्य चुनने के लिए गतिशीलता प्रदान करी है। आज आतंक की शक्ति लगातार बढ़ती जा रही है। आतंकवाद आधुनिक राजनीतिक जीवन की विशेषता बन गया है। आज अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को डर है कि कहीं आतंकवादियों के हाथों में परमाणु हथियार न लग जाएं, बायोलॉजिकल वीपन्स न लग जाएं, केमिकल वीपन्स न लग जाएं, कहीं वो मानव जातियों को पूरी तरीके से संहार ना कर दें। तो यहाँ पर कुछ घटनाओं के बारे में बताया गया है, जैसे कि कह रहा है बीसवीं शताब्दी के अंत में सबसे प्रमुख आतंकवादी समूह में रेड आर्मी फैक्शन, जापानी red army, red brigades, Puerto Rican F L N, फिलिस्तीनी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ये कुछ संगठन है जो आतंक को बढ़ावा दे रहे हैं। इनके बारे में आगे और भी अच्छे चर्चा की गई है। जैसे कि जब हम नाम लेते हैं रेड आर्मी फैक्शन का, जिसे बादर मीन ऑफ ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है, ये 1970 में स्थापित हुआ था। ये पश्चिमी जर्मनी का एक उग्रवादी संगठन था। 1970 के यानी कि 1970 के डिकेड में ये बहुत ही ज़्यादा एक्टिव था और 1998 में सरकार ने इसे भंग कर दिया। पश्चिमी जर्मनी सरकार के साथ साथ अधिकांश पश्चिमी मीडिया और साहित्य ने रेड आर्मी को आतंकवादी संगठन माना। रेड आर्मी फैक्शन तीन दशकों यानी कि 30 सालों तक लगभग बम विस्फोट, हत्याएं, अपहरण, बैंक डकैतियां और पुलिस के साथ गोलाबारी की सीरीज में एक लगा हुआ था। 2016 में एक बैंक डकैती हुई थी, लेकिन सरकार ने इसे आतंकवादी घटना नहीं माना। यानी कि जब हम बात करेंगे रेड आर्मी फैक्शन की तो कहाँ का ग्रुप है? ये पश्चिमी जर्मनी का है और इसने बड़े पैमाने पर बहुत सारी घटनाएं घटी हैं। इसी प्रकार से जापानी रेड आर्मी की बात करते हैं, ये 1971 में स्थापित हुआ था। ये जापान का एक ग्रुप है, एक कम्युनिस्ट उग्रवादी समूह है। अभी ये हाल फिलहाल में भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा जब शिंजो आबे की हत्या की गई। इसी प्रकार से एक नेशनल लिबरेशन है जो कि प्यूर्टो रिको देश में है। प्यूर्टो रिको देश में जो ये है अमेरिका से नियंत्रण, अमेरिका के नियंत्रण से मुक्त करने की मांग होती है इस आतंकवादी संगठन की, यानी कि प्यूर्टो रिको एक देश है जिस पर आतंक, जिस पर अमेरिका का नियंत्रण है। ऐसे में जो नेशनल लिबरेशन है प्यूर्टो रिको की, ये ये डिमांड करते हैं कि हिंसक गतिविधियों के माध्यम से हम अमेरिका का शासन यहाँ से उखाड़ फेंकेंगे और प्यूर्टो रिको को एक स्वतंत्र देश बनाएंगे। 1974 से लेकर 1983 के बीच में इसने 130 से अधिक बम हमले किए। ऐसे एक और संगठन है शाइनिंग पाथ। शाइनिंग पाथ की बात की जाए तो ये एक पेरू क्रांतिकारी संगठन है, पेरू देश का है, जिसने माओवाद को बढ़ावा दिया है, गुरिल्ला युद्ध और हिंसक आतंकवाद को अपनाया है। इसका गठन भी 1970 में हुआ है। थाई इसके नेता थे और अबिमेल गुजमैन का मानना था कि माओ तुंग के विचारों में, यानी कि जो चीन का नेता था माओ, उसके विचारों से ये है और ये गरीबी को ख़त्म करने की बात करता है। हालांकि गुजमैन को 1992 में गिरफ्तार कर लिया गया और आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। द शाइनिंग पाथ को ऑस्कर रमीरेज डुरुन ने पुनर्गठित किया, लेकिन उसे भी 1990 में 1999 में गिरफ्तार कर लिया गया।
ये माना जाता है लगभग 20 साल के विद्रोही संघर्ष में जो सत्तर हज़ार मौतें हुई हैं, उनमें से सैंतीस हज़ार जो आठ सौ मौतें हुई हैं वो शाइनिंग पाथ की वजह से हुई हैं। इतना खतरनाक आतंकी संगठन था ये। तो इस प्रकार से आतंकवादी संगठन है जिसमें सबसे बड़ी कार्रवाई अमेरिका की होती है। अब आगे चैप्टर में ये बताया गया कि आतंकवाद के खिलाफ अमेरिका ने कैसे एक विश्व युद्ध छेड़ दिया। हुआ यह था कि 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के चार विमान हवाई उड़ान भरने के लिए तैयार थे। ऐसे में 19 आतंकवादियों ने, जो कि तालिबान और अलकायदा से जुड़े हुए थे, इन विमानों का अपहरण कर लिया और इन हवाई जहाज़ों को अमेरिका की ही प्रमुख इमारतों की ओर रुख कर दिया, जिसमें से दो जहाज़ न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से टकराए, एक विमान वॉशिंगटन डीसी में गिरा और एक विमान गिरा पेंसिल्वेनिया के खेतों में। आंकड़ों के हिसाब से दो हज़ार नौ सौ सतहत्तर, two thousand nine hundred seventy seven लोग मारे गए। ये अमेरिका पर सबसे बड़ा हमला था। उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे George W Bush. George W Bush ने घोषणा कर दी अगले दिन कि आतंकवाद के विरुद्ध एक युद्ध होगा और इस कार्यवाही का नाम होगा operation enduring freedom. Operation enduring freedom के तहत पूरे विश्व में, पूरे विश्व में ऐसे संगठन जो कि आतंकवाद से जुड़े हुए थे, उनकी ना सिर्फ गिरफ्तारी की गई बल्कि बड़े पैमाने पर उन पर हवाई हमले किए गए। खासतौर पर टारगेट लिया गया अफगानिस्तान को, और अफगानिस्तान में 7 अक्टूबर 2001 को हवाई बमबारी शुरू हुई और फिर 19 अक्टूबर को तो जमीनी युद्ध शुरू हो चुका था। ब्रिटेन, तुर्की, जर्मनी, इटली, नीदरलैंड, फ्रांस और पोलैंड ने अमेरिका का साथ दिया और ये हुआ कि हम अफगानिस्तान से अलकायदा को पूरी तरीके से ख़त्म कर देंगे। और आगे चलकर 2 मई 2011 को अमेरिकी विशेष बलों ने एबटाबाद पाकिस्तान में घुसकर अलकायदा के प्रमुख ओसामा बिन लादेन को मारा, जब अमेरिका के राष्ट्रपति थे बराक ओबामा। अमेरिका ने आधिकारिक तौर पर 28 दिसंबर 2014 को अफगानिस्तान में युद्ध की समाप्ति की घोषणा कर दी और राष्ट्रपति ओबामा ने घोषणा करी कि 10,800 अमेरिकी सैनिक अफगानिस्तान में रहेंगे और वो आतंकी गतिविधियों को निस्तना नाबूद कर देंगे। इसके साथ ही साथ इन्होंने उन देशों को भी टारगेट किया जो आतंकवाद से किसी न किसी रूप से जुड़े हुए थे। लेकिन बात फिर से वही आती है, क्या आतंकवाद समाप्त हो गया? इसी प्रकार से अमेरिका ने एक और गतिविधि करी, ये तो अफगानिस्तान की थी, इराक। इराक का राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन था, जिसने बड़े पैमाने पर ऐसे हथियार बनाए थे जो सामूहिक विनाश के हथियार थे, जैसे बायोलॉजिकल वीपन्स, केमिकल वीपन्स। तो अमेरिका ने 19 मार्च 2003 को ऑपरेशन इराकी फ्रीडम चलाया और अपने गठबंधन के 40 देशों की सेना इकट्ठी करी और इराक पर हमला कर दिया। 30 दिसंबर 2006 को सद्दाम हुसैन को मार दिया गया।
ये अमेरिका का आतंकवाद के विरुद्ध एक युद्ध था। हालाँकि अमेरिका ने जो आतंकवाद के खिलाफ युद्ध शुरू किया था, इसमें बड़े पैमाने पर अमेरिका की आलोचना भी हुई। ये माना गया कि अमेरिका अपनी ताकत का प्रयोग कर रहा है और इराक जैसे देशों में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहता है। वो इराक के तेल संसाधनों पर कब्जा करना चाहता है। उसने ऐसे ठिकानों पर भी बमबारी करी जहाँ साधारण नागरिक रहते थे। बड़े पैमाने पर मानव अधिकारों का उल्लंघन करा है अमेरिका ने। अमेरिका ने अपने सैनिक दबदबे को पूरे विश्व में दिखाया है। उसने बिना मुकदमे के बहुत सारे लोगों को ग्वांतानामो जेल में गिरफ्तार करके डाल दिया, जिसमें मानवाधिकारों का उल्लंघन हुआ। भले ही आलोचक इसकी आलोचना करते हों, फिर भी अमेरिका ने कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आतंकवाद पर एक कील ठोक दी है। लेकिन फिर भी बात वही आती है कि आतंकवाद अभी पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है। इसके अलावा अमेरिका ने क्या करा, अमेरिका ने अफगानिस्तान इराक से दूर कई संदिग्ध दुश्मनों को मारने के लिए ड्रोन का सहारा लिया। तालिबान शासन को उखाड़ फेंका गया, लेकिन फिर भी 18 साल बाद अमेरिका अब भी तालिबान को पूरी तरीके से नहीं खत्म कर पाया है। अफगानिस्तान ने में हाल फिलहाल में अमेरिका ने अपनी सेना को वापस बुला दिया और वापस से अफगानिस्तान में क्या हुआ, तालिबानी शासन फिर से आ गया, आतंकवादी ग्रुप का शासन फिर से आ गया। अलकायदा का प्रभाव लोग कहते थे कम हुआ है, लेकिन समाप्त नहीं हुआ। आज फिर से अलकायदा अफगानिस्तान पर है और अफगानिस्तान के जो नेता थे वो सारे भगते भगते फिर रहे हैं। आज बड़े पैमाने पर मैड्रिड, लंदन, अन्य स्थानों पर बम विस्फोट हुए हैं। 11 मार्च 2004 को आतंकवादी बम विस्फोट हुआ, अलकायदा के सहयोगी ने किया, जब स्पेन की राजधानी मैड्रिड में चार ट्रेनों पर बमबारी की गई, एक सौ इक्यानवे लोग मारे गए, 2000 से भी ज़्यादा घायल हुए। 7 जुलाई 2005 को लंदन अंडरग्राउंड पर आतंकवादी बम विस्फोट हुआ। एक डबल डेकर बस के ऊपर बम विस्फोट किया गया, 52 लोग मारे गए और 700 से ज़्यादा घायल हुए। ऐसे एक संगठन है Daesh, Islamic State of Iraq and Levant, जहां इराक को तो अमेरिका ने पूरी तरीके से खत्म ही कर दिया था, लेकिन आतंकवाद को खत्म कर पाया नहीं। आज भी मुस्लिम दुनिया में अमेरिका के खिलाफ विरोधी भावनाएं हैं। इराक के मामले में सद्दाम हुसैन को तो उखाड़ फेंका गया, लेकिन इराक में अभी भी शांति स्थापित नहीं कर पाए गए हैं हम। यहाँ आज भी सिया सुन्नी के मामले पर सांप्रदायिक विभाजन होता है। अमेरिका की निगरानी में इराक अराजकता में डूब गया, गृह युद्ध में डूब गया। माना जाता है कि 2004 से लेकर 7 के बीच में इराक में 2 लाख नागरिक मारे गए। राष्ट्रपति ओबामा ने 2013 में अचानक से जी डब्ल्यू ओ टी की, जी डब्ल्यू ओ टी की मतलब है आतंकवाद के खिलाफ अमेरिका का विश्व युद्ध, इसे परिभाषित किया और ये कहा कि ये कहीं ना कहीं आतंकवाद को ख़त्म करके विश्व को युद्ध से बचाएगा, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं हुआ। तो अगर एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछता है आतंकवाद के विरुद्ध अमेरिका के युद्ध के परिभाषित कीजिए और ये बताइए क्या अमेरिका इसमें सफल रहा, तो आप इसकी आलोचना करते हुए इस क्वेश्चन का आंसर देखें। आगे बात आती है आतंकवाद का खतरा और भारत का मामला।
भारत एक विविधता भरा देश है, विभिन्न धर्म, विभिन्न जाति, विभिन्न भाषा के लोग रहते हैं, ऐसे मतभेद बना रहता है। ऐसे में कई बार ये मतभेद इतना ज़्यादा हिंसक हो जाता है कि इसे आतंक का नाम दे देते हैं। लेकिन वास्तव में हमेशा भारत में हुए जो हिंसक आक्रमण हैं, हिंसक दंगे हैं, ये आतंक की वजह से नहीं हुए। इसलिए भारत में आतंक की परिभाषा देना बहुत ही कठिन कार्य है, क्योंकि भारत में जो डिमांड है वो अलगाववाद की डिमांड है। भारत में जो डिमांड है वो अपने आप को सर्वोच्च साबित करने की डिमांड है। क्योंकि जब भारत का, भारत को आज़ादी मिली थी तो साथ साथ भारत को बंटवारा मिला। ऐसे में भारत में जो रियासतें थीं उन्हें ये कहा गया, या तो आप भारत में शामिल होइए, या आप पाकिस्तान में शामिल होइए, या आप अपने आप को अलग देश बना दीजिए। ऐसे में कुछ रियासतें अपने आप को अलग देश बनाना चाहती थी। ऐसे में कुछ रियासतें भारत में शामिल नहीं होना चाहती थी, जो कि भारत की एकता अखंडता के लिए खतरा था। लेकिन उन्हें भारत में शामिल किया गया और आगे चलकर समस्या हो गई, जिसमें से पहली समस्या जम्मू और कश्मीर की। हम सभी जानते हैं जम्मू कश्मीर को धारा 370 के माध्यम से जोड़ा गया, लेकिन जम्मू कश्मीर में आतंक की समस्या एक बहुत गंभीर समस्या थी। बड़े पैमाने पर गैर मुस्लिमों को निशाना बनाया जाता था और उन्हें जबरन धर्म परिवर्तन जैसी घटनाएँ सामने आती थी। ऐसे में सरकार ने सैनिकों की सहायता से इस मुद्दे को हल करने की कोशिश करी, लेकिन यह मुद्दा पूर्णतः हल ना हो सका। वर्तमान सरकार ने धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त किया, लेकिन फिर भी संघर्षों की स्थिति ज्यों की त्यों बनी हुई है। ये पहला मुद्दा है जम्मू कश्मीर का। दूसरा मुद्दा है इस्लामी आतंकवाद। क्योंकि भारत का विभाजन धर्म के आधार पर हुआ था, ऐसे में वो विभाजन पूर्ण तरीके से नहीं हो पाया। धर्म के आधार पर कुछ लोग इधर गए और कुछ लोग उधर आए। ऐसे में माइनॉरिटी जो थी उनको ये लगने लगा कि हमारा शोषण हो रहा है। ऐसे में भारत में सांप्रदायिक दंगे समय समय पर होने लगे। ऐसा नहीं है कि पूरी पूरी कम्युनिटी इन दंगों में शामिल थी। हाँ, कुछ लोग इसमें शामिल थे जो गैर अराजक तत्व थे, जिन्हें बाहर से फंडिंग होती है या फिर गैर विरोधी तत्व हैं, ये देश विरोधी तत्व हैं और इसी वजह से सभी लोग बदनाम होते हैं। लेकिन वास्तविकता ऐसी नहीं है, कुछ लोग देशभक्त भी हैं। 6 दिसंबर 1992 में बाबरी मस्जिद का जो विध्वंस हुआ, 1993 में मुंबई में जो बम विस्फोट हुए, इन सबने आतंकवाद की एक श्रृंखला को जन्म दिया है। इसके साथ साथ भारत में अलकायदा और दाएश जो संगठन है, ये भी आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं। भारत के नॉर्थ ईस्ट की बात की जाए तो नॉर्थ ईस्ट में सात राज्य हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। यहाँ पर नागालैंड में सबसे बड़ी समस्या रहती है। नागा लोग अपने आप को अलग देश की डिमांड करते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे बोडोलैंड की भी डिमांड रहती है। तो यहाँ पर लगातार गुरिल्ला युद्ध, छापामार युद्ध चलते रहते हैं। नगा आंदोलन जो कि अलगाववादी आंदोलन लगातार चलता रहता है। बड़ी मात्रा में ये लोग अपने आप को भारत का क्षेत्र नहीं मानते। इनका मानना है कि भारत सरकार इनके विकास पर ध्यान नहीं देती है, इनकी संस्कृति अलग है, ये आदिवासी समुदाय से लोग हैं, अगर ये भारत सरकार के साथ रहते हैं तो इनकी संस्कृति समाप्त हो जाएगी।
ऐसे में लगातार हिंसक आंदोलन करते हैं। हालांकि इनके आंदोलन अभी तक सफल नहीं हुए हैं। सरकार सैनिक शक्ति का सहारा लेकर इनके बात डिमांड को दबा देती है। ठीक इसी टाइप से पंजाब में पंजाब में कुछ अराजक तत्व ऐसे हैं जो अलग देश की डिमांड करते हैं, खालिस्तान। और 1984 में तो ये बहुत तगड़ा तरीके से आगे बढ़ गया था खालिस्तानी विद्रोह, जिसका नेतृत्व कर रहा था संत भिंडरवाले। तो जनरल संत भिंडरवाला जो था, इसने एक ग्रुप बनाया और इस ग्रुप को सशस्त्र यानी कि हथियारों से लैस किया। पाकिस्तान ने इसको सपोर्ट किया, हथियारों की सप्लाई करी और इन्होंने वहाँ पर अलगाववाद की डिमांड कर दी। ऐसे में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार नाम की एक कार्रवाई करी। परिणाम ये हुआ कि संत भिंडरवाले गोल्डन टेम्पल में जाकर छुप गया और सेना ने वहाँ पर कार्रवाई कर दी। सिखों को ये लगा कि ये हमारे धार्मिक स्थल पर हमला है और ऐसे में पूरे देश में विरोध होने लगा। उस समय इंदिरा गांधी जी के जो रक्षक थे वो सिख थे, अंगरक्षक जो थे वो सिख थे, उन्होंने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। ये बात यहीं नहीं रुकी। 1988 में सरकार ने एक और ऑपरेशन चलाया, ऑपरेशन ब्लैक थंडर, और पुलिस कार्रवाई के माध्यम से उन्होंने सिखों की डिमांड दबा दी, सिखों का ये विद्रोह दब गया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर एक सिख खालिस्तानी समुदाय से जुड़ा था, ये सिर्फ कुछ अराजक तत्व थे और ये एक सिर्फ साजिश थी। आगे नक्सली आंदोलन के बारे में बताया गया चैप्टर में। नक्सली आंदोलन को हम आतंकवाद नहीं कह सकते, उग्रवाद नहीं कह सकते, क्योंकि नक्सली समूहों का यह कहना था कि आज़ादी के बाद जो भारत सरकार ने जमींदारी प्रथा का उन्मूलन किया, जमींदारी प्रथा को ख़त्म किया, वो पश्चिम बंगाल में नहीं रह पाई। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में एक क्षेत्र था नक्सलबाड़ी, और यहीं से आंदोलन शुरू करता है चारू मजुमदार, और यहाँ से जो आंदोलन शुरू होता है इसलिए इसका नाम रखा गया नक्सली आंदोलन। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में कौन सा? नक्सलबाड़ी क्षेत्र, और यहाँ से आंदोलन शुरू हुआ इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया? नक्सली आंदोलन। नक्सली समूह की जो गतिविधियां वो हिंसा से रिलेटेड है, आतंक से रिलेटेड है, इसलिए इसे आतंकवादी ग्रुप कहा जाता है, लेकिन वास्तविकता नहीं है। ये तो मानवाधिकारों की बात करता है, ये तो समानता की बात करता है, इक्वलिटी की बात करता है। तो कुछ लोग इसे आतंकवादी ग्रुप कह देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वर्तमान में पिछहत्तर जिले इससे पीड़ित हैं। ये बड़े पैमाने पर अपहरण, हिंसक गतिविधियां, सैनिक जो कैंप हैं उनके ऊपर हमला करते हैं, सरकार का ध्यान आकर्षित करवाते हैं। इनकी विचारधारा चीन से जुड़ी हुई है, माओ से प्रेरित है, लेकिन यही चीज़ इनकी गलत है जिसकी वजह से आतंकवादी ग्रुप बन जाते हैं। इन्हें शांतिपूर्वक तरीके से, अहिंसक रूप से, सत्याग्रह के माध्यम से अपनी बातों को रखना चाहिए। तो अगर क्वेश्चन आ गया, भारत में हिंसक आंदोलन जो हुए हैं क्या ये आतंकवाद से जुड़े हैं, क्या हम इन्हें आतंकवाद की संज्ञा दे सकते हैं? इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो I hope से इस पार्ट से कोई भी प्रश्न आए इसका उत्तर देने में आप सक्षम हैं। आगे इस चैप्टर का एक निष्कर्ष दिया है। I hope so chapter आपको समझ में आया होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।